आज हम बेसन का एक नया स्वादिष्ट नाश्ता बनाएंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तेल मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है और घर में रखे चीज़ों से आसानी से बन जाता है। अगर घर में बेसन है तो आप इस नाश्ते को कभी भी झटपट से बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर 1 कप बेसन लिया है। सबसे पहले हम बेसन का बैटर बनाएंगे। पूरे बेसन को हम जार में डालेंगे। इसी में आधा कप सूजी डालेंगे, इससे नाश्ता क्रिस्पी बढ़िया बनेगा। इसके बाद इसी में आधा कप दही डालेंगे, ये एकदम ताज़ा दही है। आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं। 1 कप पानी डालेंगे। इसमें हमने जितना बेसन डाला था उसी कप से 1 कप पानी डालकर इसका बैटर बना लेते हैं। अब मिक्सी जार चलाकर इसका बैटर बना लेते हैं। मिक्सी में बढ़िया बैटर बनेगा, ज़्यादा फेंटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बैटर हमने बना लिया है। अब इसे हम एक बड़े बर्तन में निकालेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का बैटर हमने बना लिया है। ये नाश्ते के लिए बैटर एकदम तैयार है। इसे हम ढककर साइड में रख देते हैं और नाश्ते के लिए भरावन बनाएंगे। चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में हम एक बड़े चम्मच तेल डालेंगे और अच्छी तरह से गर्म कर लेते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को चटका लेते हैं। जीरा अच्छे से भुन गया है। अब इसमें कुछ कटी हुई सब्जियां डालेंगे। 3 कटी हुई हरी मिर्च को डाल देते हैं। एक बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। इसको हमने एकदम बारीक काटा है। इसके बाद आधा कप घिसा हुआ गाजर डालेंगे। इसको हमने मोटा कद्दूकस किया है। सब्जी को हम मिला लेते हैं जिससे नीचे से जीरा जले ना। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने से सब्जी जल्दी गलेगी, तो इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच पास्ता मसाला डाल देते हैं। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट बनेगा। आप चाहें तो इसकी जगह नूडल्स मसाला डाल सकते हैं। अब मसाले को मिलाते हुए सब्जी को हम 3 से 4 मिनट तक फ्राई करेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा नरम होने तक पकाना है। गैस को हमने मीडियम में किया है। इसको हम ढकेंगे नहीं और ना ही तो इसमें पानी डालेंगे। इसी तरह मीडियम आंच पर पका लेते हैं। सब्जी को हमने लगभग 3 से 4 मिनट तक पका लिया है। अब गैस को हम एकदम धीमा करेंगे और इसमें हम पनीर कद्दूकस करेंगे। इसी में हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। यहाँ पर हमने 150 ग्राम पनीर लिया है, तो पनीर को हम इसी में कद्दूकस करके मिलाएंगे। पहले पनीर को हम सब्जी में कद्दूकस कर लेते हैं, तो पूरे पनीर को हम कद्दूकस करेंगे।
अब पनीर को हम अच्छे से सब्जी में मिला लेते हैं। इसे हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम सब्जी में मिलाएंगे। इसमें नमक मसाला पहले से डालकर हमने पका लिया है, तो केवल पनीर को हम अच्छे से मिला लेते हैं। पनीर को मिलाकर भरावन हमने तैयार कर लिया है। अब गैस को हम बंद करेंगे। अब भरावन को हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब भरावन हम साइड में रखेंगे और कढ़ाई हटाकर हम गैस पर तवा को रखेंगे। गैस पर हमने तवा रख दिया है, तवा हल्का गर्म है। अब इस पर हम पानी की छींटा लगाएंगे। इस पर तेल लगाने की जरूरत नहीं है, केवल हम पानी की छींटा मारेंगे और इसके बाद पोंछ लेते हैं। अब इस पर हम बैटर डालकर फैलाएंगे। तो पहले बैटर को हम एक बार फिर से मिला लेते हैं। यहाँ पर हमने इस तरह का छोटी कटोरी लिया है, इसी से हम नाश्ते को बनाएंगे। तो इसमें से हम एक कटोरी बैटर उठाएंगे और फिर तवे पर डालकर फैलाएंगे। जिस तरह से हम डोसा बनाते हैं उसी तरह से हम इसको बनाएंगे। इसको हमें एक ही तरफ पकाना है, तो मीडियम आंच पर इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक नीचे से सुनहरे रंग में न हो जाए और इसके ऊपर से पूरी तरह से कलर न बदल जाए। आप देख सकते हैं ऊपर से पूरी तरह से कलर बदल गया है और नीचे से सुनहरे रंग में हो गया है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा चटनी लगाएंगे। तो एक चम्मच थोड़ा सा केचप लगा देते हैं और एक चम्मच हम हरी चटनी लगाएंगे। ये हमने हरी मिर्च मूंगफली चटनी बनाया है, आप अपने पसंद के अनुसार हरी चटनी ले सकते हैं। चटनी लगाने के बाद अब इसके ऊपर से थोड़ा सा भरावन रखेंगे। जो सब्जी का भरावन हमने बनाया है थोड़े से भरावन रखकर फैला देते हैं। पहला नाश्ता हमारा तैयार है। अब इसे हम मोड़ेंगे और फिर उठाकर प्लेट में रखेंगे। मोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया नाश्ता बना है, एकदम टेस्टी चटपटा नाश्ता बना है और इसको सेकने में तेल नहीं लगा है। इसी तरह से हम और भी नाश्ता बना लेते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको सिर्फ एक चम्मच तेल की ज़रूरत पड़ेगी। एक चम्मच तेल डालकर भरावन बना लें और नाश्ते को बिना तेल का इस तरह सेक लें। आप अपने हिसाब से छोटे बड़े साइज के आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। एक नाश्ता सेकने में चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। बैटर डालकर फैला दें, फिर चार से पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर सेक लें। जब नीचे सुनहरे रंग में हो जाए तब इसके ऊपर से चटनी और सब्जी लगा दें। फिर इसके बाद मोड़कर खाने के लिए सर्व करें। ये बेसन का नाश्ता खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इस नाश्ते को बेसन का चीला, डोसा कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दो नाश्ता बना लिया है, तो आप भी इस तरह से नाश्ता बनाकर गर्मा-गर्म सर्व करें। ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी नाश्ता बना है। आप इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें यकीन है यह नाश्ता आपको और घर में सभी को बहुत पसंद आएगा। ये बहुत ही आसान नाश्ता है, आप इसे कम चीज़ों में आसानी से बना सकते हैं।